वाव ये गैमेन आइट की उरजया तो कमाल किये है हम इसे बिना क्याप्टें टाइनो की बिल्कुल भी हासिल नहीं कर पाते है डॉक्टर जो भी है लेकिन हमारी समस्या पहले के मुकाबले ज्यादा बढ़ गई है कल्वा उस्ताद को ओम के मिशन के बारे में सब कुछ पता जल चुका है आपका मतलब है क्या हमारे हैटकॉर्टर में कोई जासूस है कमांडर हाँ हाँ मेरा शक है कि होना हो छोटा पटा का ही होगा मुझे पूरा यकीन है कि वह हमारी बाद चुप-चुप कर सुनता है अरे चुटकू यह क्या कर रहा है तुम शैतान सिंझे मैं कुछ नहीं बस यहां पर फ्लोर साफ कर रहा हूं अच्छा यह बताओ कि मेरा तुम और एक काम करोगे क्या आरे नहीं यह जगा तुम जैशे कद है लोगों के लिए नहीं है शैतान सिंग चुटकू जाओ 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 चुप करवा दिया ना तुम शैतान सिंग चुटकू अरे अपिंकी तुम चुटकू साच बतारा क्या भी तुम शैतान सिंग के लिए काम करते हो नहीं नहीं बिल्कुल नहीं मैं शैतान सिंग के लिए काम नहीं करता चुटू तुम मुझसे जूटकू नहीं कह रहे हो ना नहीं मेरा यकीन करो मैं शैतान सिंग के लिए काम नहीं करता चुटे तुम अभी शैतान सिंग से बाते करते रहते हो लेकिन तुम मुझे गलत समझ रही हो रुख जाओ पिंकी पिंकी अच्छा ठीक है अगर तुम उस पर शक कर रही हो तो मैं तुम्हें बता दूंगा शैतान सिंग अब उट भी जाओ शैतान सिंग अब चुटे पटाके अरे मैंने असा इसलिए किया क्योंकि मुझे उनको उल्लू बनाना था कि मैं तुम्हारे लिए काम नहीं करता क्या तुमने मुझे भी उल्लू बनाया शैतान सिंग मैं अच्छी तरह से जानता हूं कि उन लोगों ने ग्यामनाइट कहां चुपाया है मैं बता सकता हूं क्या ये सच है छोटे एक काम करो अपने शैतानों को यहां बेजो ताकि वो तुम्हारे ये ग्यामनाइट ला सके जगदीश अब ये सब बात करना बंद करो लेकिन लालू तुमने मुझे अभी तक एक बात नहीं बताई कि मेरे पापा कौन है कौन है बताओ लालू अब बक्वास बंद करो नहीं बक्वास नहीं है सफेदी चंद की आवाज उनकी स्टाइल सुनो जगदीश हिम्मत से काम लेना होगा तुम्हें सफेदी चंदी मेरे पापा है ना मुझे नहीं मालूम अरे लालू तुम क्या चुपाने की कोशिश कर रहे हो मेरे आखों में देखो और बात करो मुझसे एक एमर्जिंसी आकरी है आनिमेल रोबोट्स तैयार हो जाओ अरे वाँ देखो कौन आया है मैंने तुम्हें बहुत मिस किया मेरे छोटे लाल गयमेनाइट यहां रखा है मैंने मुझे पता है तुम्हें गयमेनाइटी चाहिए आजाओ आजाओ दोस्तों यही पर है गयमेनाइट उन बच्चों ने यही पर तो चुपाया है यह कहां से आगए अरे यह फिर से यहां क्या करने आगए अरे बच्चे यह तुमने क्या कर दिया अरे मैंने नहीं बुलाया तुम जानती हो ना शैतानी दादी मैं शैतान सिंग का सच्चा सिपाई हूं ए छोटा बच्चे यह तुम उम लोगों की जासूसी कर रहे थे ना अरे नहीं मैं कोई जासूसी नहीं कर रहा था मैं तो कैसे बताओ कैसे बताओ छोटे बटाके यह बताओ जब तुम उसके लिए काम नहीं कर दे तो उसे मेले क्यों गाए अरे नहीं नहीं रुको मैं बताता हूं अरे फस गया यार कुछ भी बताया, तो ये मोटे मार देंगे, चुपाया तो ये छोटे यह तो शैतान सिंग का शैतान है यहां से अटो केप्टेन लालू इन सब को संभाल लेगा फटका मार के, आप मेरी बात पर विश्वास करो कमांडर अबे, ये जगू, पगला गया है क्या बे, तो कुछ भी बोले जा रहा है कबसे मुझे पता था, ये पगला गया है, आप सुनो वैसे भी, हमारा दुश्मन बहुत ही शक्तिशाली है ठीक है, हम सब तैयार है पाचू का ताल्मिल बनाते हैं क्याप्टन लालू सब सब का ताल्मिल शुरू करो क्याप योदा, कैप्टन डालू ओ, अब समझ में आया की क्या होने वाला है इस रोज रोज की चंजट से तो अच्छा है सब एक ही बार खत्म करतू यह बहुत ही खतरनाक दुफान है तुम लोग समझाल करें ना यह तो कुछ भी नहीं है, लेकिन हम और नहीं जेल सकते कुछ करो कैप्टन लालू, हमें निकालो यहां से, जल्दी प्रू में वहां से बाहां क्ष़ यहां से और रहां झालो यहां से रहां आज तो बहुत मज़ा आया कैप्टेन लालू तुम कर सकते हो अब इन सब को जल्दी से खात्म कर दो अरे गुलाबो इतनी जल्दी भी क्या है जोजो तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो बहुत तिनों के बाद तुमसे वो लकात हुई है सलामी देने का मन कर रहा है अब मुझे यकीन हो गया के छोटू शैतान सिंग की तरफ नहीं बरकि हमारी तरफ है छोटू मुझे माफ कर दो मुझे तुम पर शक नहीं करना चाहिए था यह हमारा आखरी मौका है कैप्टेन लालू कालेल पराओ अच्टेन लालू कमांडर जी हमने काम पूरा कर दिया हम् अच्टेन लालू रहे यह क्या यह लोग यहां कर क्या रहा हैं शायद यह लोग ग्यामनाइड धून रहे हैं यह अएला यह तो वहीं से दूनना शुरू कर रहे हैं जहाई इनोंने उम को रोका था बहुत बढ़ी हैं सही कहा हमें किसी भी तरह उने चल से चल रोग नहीं होगा अब हम क्या करेंगे जगु और बाकी लोगों को वहां पहुचने में बहुत देर लग जाएगी जंता मत कीचे इन्हें मैं रोपता हूं मुझे उम्मीद थे कि तू मुझे रोकने जरूर आओगे कल वास्ताद सही पैचाना अब वक्त आचुका है जोक्टर ये तो अरे नहीं ये तो कलवा उस्ताद है सफेडी चन तुम क्या करो कलवा उस्ताद तुम क्या कर रहे हो हरी की मदद करो अरे तुम इतना भी नहीं कर सकते एक साप ने तुम्हें चकर लिया ये क्या अरे नहीं कमांडर हरे को क्या हो गया पता नहीं लेकिन डॉक्टर मेरा अंदाजा है हरे के साथ कुछ तो परिशानी जरूर है पिंकी बाकी के लो कहा है वो इसाब बहाजते ही होंगे मुझे तो लगता है कि हरे ने सब कुछ अके लिए संबाल लिया है वो तो ठीक है लेकिन हरे कहीं दिखाई नहीं दे रहा अरे तुम्हें क्या कर रहे हम लोग बज़ गए यार सीरिसली तुम चाहते हो हम सब लोग इस जगह पर ट्रेनिंग करें सई क्या रहे जे ठीक है अगर तुम्हारी यही मर्जी है तो यह क्या हरे हम सब ट्रेनिंग कर रहे हैं सच की लड़ा ही नहीं रुक जाओ यह सब ट्रेनिंग नहीं है मुझे लगता है हरे अपने होश में नहीं है अरे होश यह तो हर बार कुछ न कुछ होई ही जाता है अरे हां लेकिन आज यह कुछ अलगी हरकत कर रहा है संबालो दोस्तों यह फेर आ गया अरे हरे तुम्हें सब हमारे साथ क्यों कर रहा हो बताओ अरे हम सब मिलके इसको पकड़ लेते हैं चला अरे हरे क्या हो गया यार मुझे यकी नहीं होता लेकिन इस सापों का निशान उस कलवा उस्ताद की कोई चाल लग रही है क्या इसका मतलब क्या हुआ हमारा हरे अब पूरी तरह से कलवा उस्ताद के वश में जा चुका है क्ये कैसी हो सकता है हमें तो पता ही नहीं था कि कलवा उस्ताद के बास ऐसी कोई शक्ती है कि मुझे लगता है कि बागी लड़कों पर इसका असर बागी लड़कों पर बिल्कूल भी रही हुआ है यह बुंगा कहां से बज रहा है आइला आइनिमल रॉब पगला गया है का तरना क्या चाहता है यह दाइनो तुम इतने परेशान क्यों लग रहा हूँ क्या परेशानी है बताओगे हरी के साथ जो कुछ भी हो रहा है उसका असर सीधे डाइनो पर हो रहा है प्लीज हरे अब यह नावटगी करना बंद करो हरे तुम हमें नहीं पहिचान पा रहे हो क्या तुमने कितना कुछ सिखाए और तुम यह क्यों कर रहे हो हमारे तुमढु रहे साथ हाँ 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 मिल के अच्छा लगा दोस्तों तुम सब आलसी हो तुमने तो मुझे डराई दिया था यार मुझे में जेक जया प्लुछा जे नहां हो कि अ मेरे दोस्त मैंने सुना तुमने मुझे पागल कहा इसलिए जै अब तुम्हारी ट्रेनिंग डबल करनी पड़ेगी मुझे लगा लेकिन तुमने मुझे बाहर कैसे निकाला है अब डाइनो तुम ठीकतो होना मुझे क्या होगा मैं ठीक हों मुझे कुछ नहीं होगा आनिमल रोबोट्स खत्री में है, योद्धाओं एक तो बज गया, दूसरे का क्या अब आओ कल्वा उस्ताद, कुछ नहीं होगा अभी तो जा रहा हूं लेकिन वापिस आऊंगा संभल कर दोस्तों, ये किरने खतरनाक है गबराओ मत हमाग है अरे वहाँ, एनिमल योद्धा आगे आगे मेरे महमान मेरे तुफान, मतो परिशान कर दो कम तामाम अब देखो तुफान, कैसे लेता है तुम्हारी जान हाँ, अब भी बताता हूं कल वोस्ताड हम पाचो के तालमिल से शक्ती बढ़ाएंगे हम सकी पूरी शक्ती तयार है मेरे भी शक्ती तयार मुझे यकी नहीं होता अईला, वो तेरी अमनुक जीत गए क्या, हम जीत गए बहुत अच्छे बहुत शक्ती शाली हो, जैसा मुझे पता था लेकिन मैं समझ गया तुम लोग इस जगह की रक्षा अपनी जान की परवा किये बिना भी कर रहे हो लेकिन क्यों कर रहे हो इसका मतलब गया मैंन आइडिया ही कहीं होगा हाहाहा हाहा